पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों के खिलाफ कॉंग्रेस का भारत बंद आप NCP समेत कई दलों के नेताओं ने शिरकत की कॉंग्रेस का दावा है कि इस बंद में 21 विपक्षी पार्टियां साथ हैं राहुल गांधी ने बापू की समाधी पर कैलास मान सरोवर से लाया जल चड़ाया कॉंग्रेस पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी ने राजगाट पर जाकर राश्पिता महात्मा गांधी को अपना शद्धा सुमन अर्पित किया कैलाश मान सरोवर यात्रा से लोटे राहुल 20 दलों के विपक्षी नेताओं के साथ राजगाट पहुँचे और वहाँ बापू को शद्धांजली दी राहुल अपने साथ कैलाश मान सरोवर जील से लाये जल को बापू की समाधी पर चड़ाया भारत बंद के बीच आज भी पैट्रोल डीजल के दाम बढ़े मुंबई में 88 पार तेल की लगातार बढ़ती कीमत की वज़े से पैट्रोल डीजल के दाम अब तक के रिकॉर्ड सतर तक पहुँच गए है सोमवार को भी पैट्रोल और डीजल की कीमतों में कमी नहीं आई है बलकि इसकी कीमतों में इजाफा ही हुआ है पैट्रोल 23 पैसे महंगा हो गया है और डीजल के दाम 22 पैसे बढ़ गए है दिल्ली में पैट्रोल 80 रुपे 73 पैसे और डीजल की कीमत 72 रुपे 83 पैसे प्रती लीटर बिक रहा है जबकि मुंबई में 1 लीटर पैट्रोल 88 रुपे 12 पैसे की दर से बिक रहा है भारत बंज से पहरे राजिस्थान सरकार का बड़ा फैसला पैट्रोल डीजल की कीमतों पर 4 फीजदी वैट की कमी तेल की बढ़ती कीमतों को लेकर राजिस्थान की वसंद्रा राजे सरकार ने बड़ा फैसला लिया है राजे सरकार ने पैट्रोल और डीजल पर 4 फीजदी रुपे तक की कमी आएगी मोहन भागवत के कुट्टे शेर वाले बयान पर विपक्षी दलों का हमला कहा RSS हिंदू विरोधी RSS प्रमुक मोहन भागवत ने हजारों सालों से हिंदू के प्रतारित रहने पर अफसोर्स जाहिर कड़ते हुए कहा कि हिंदूओं से एक होने की अपील है और कहा कि यदि कोई शेर अकेला होता है तो जंगली कुट्टे भी उस पर हमला कर अपना शिकार बना सकते हैं भागवत के इस बयान पर विवक्ष ने कड़ी प्रतिक्रियत दर्ज कराई है AI MIM के प्रमुक अजबुद दीन ओवेसी ने कहा कि RSS दूसरों की प्रतिष्ठा कम कर रहा है उन्होंने कहा RSS अन्य लोगों को कुता और खुद को शेर बताते हुए उनकी प्रतिष्ठा कम कर रहा है सेना में समलेंगिक तापर है कड़े कानून सेना के कानून के मताबिक सेवारत सेनी को और अधिकारियों का समलेंगिक सम्मंद बनाना कोर्ट मार्शल के दाएरे में आता है SBI ने उठाया बड़ा कदम अब दूसरे के बैंक खाते में नहीं जमा कर पाएंगे कैश लोगों के बैंक खाते को सुरक्षित रखने के लिए भारतीय स्टेट बैंक ने बड़ा फैसला लिया है नोटबंदी के दौरान बड़े पैमाने पर जाल साजी से आए मामलों को देखते हुए SBI ने फैसला लिया है कि कि किसी के खाते में कोई दूसरा शक्स पैसे नहीं जमा कर पाएगा यहां तक कि कोई पिता भी अपनी बेटे के SBI खाते में पैसे नहीं जमा करा पाएगा बैंक का कहना है कि इस विवस्था के लागू होने के बाद से आतंकी फंडिंग पर भी लगाम लगने की उम्मीद है सेवा गुरवत्ता में कमी की वज़े से ट्राई ने जीयो, एयर्टेल, आइडिया और वोड़ाफोन पर लगाया जुर्माना टेलिकॉम रेगुलेटर ने रिलाइंस जीयो, भारती एयर्टेल, वोड़ाफोन और आइडिया सेल्यूलर पर मार्श तिमाही में सेवा गुरवत्ता मानको को पूरा नहीं करने की वज़े से जुर्माना लगाया है ट्राई ने सेवा गुरवत्ता के नियमों को कस्ते हुए, एक अक्टूबर 2017 से नए मानको को पूरा करने का आदेश टेलिकॉम उपरेटर्स को दिया था बिभिन सेवा मानको के अधार पर जुर्माना लगाया गया है, सभी ऑपरेटर पिमेंट करने की प्रक्रिया में है नोवाग जोकोविच ने तीसरी बार जीता यूएस ओपन किताब सर्बिया के स्टार टेनिस खिलाडी नोवाग जोकोविच ने अरजंटीना के जुआन मार्टिन टेल पोत्रो को मात देकर तीसरी बार यूएस ओपन का खिताब जीता जोकोविच ने अपने करियर का चौध वा ग्रेंट स्लेम खिताब जीता और इसी के साथ वे महान पीट सेंपरास की बराबरी पर पहुँच गए हैं सेंप्रास और जाकोविच सरवाधी क्रेंट स्लैम जीतने के मामले में सियुक तुरूप से तीस त्रेस्थान पर पहुँच गए है रणवीर सिंग से शादी के सवाल पर भढ़की दीपिका बादुकूर्ण दीपिका बादुकूर्ण फिक्क्री लेडीज और्गनाईजेशन के एक इवेंट में डिप्रेशन जैसे गंभीर मुद्दे पर बात करने पहुची थी तो वहां मौजूर लोगों को डिप्रेशन से बाहर निकलने को लेकर अपने अनुभव शेयर कर रही थी तब ही उनसे किसी ने रणवीर और उनकी शादी के बारे में सवाल किया तो सवाल सुनते ही दीपिका गुस्से में आ गई उन्होंने कहा मैं इस सवाल का जवाब बिलकुल भी नहीं दूगी ये सवाल बेहदी इंसेंसिटिव है और ऐसे इवेंट में जहां मैं गंभीर मुद्दे पर बात कर रही हूँ वहाँ ऐसे इंसेंसिटिव सवाल का कोई जवाब नहीं दूगी कल फिर हाजिर होंगे नए खबरों के साथ तब तक देखते रहें और सब्सक्राइब करें न्यूज लाइव